हाँ जी बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome to the KCC tutorial. First of all बेटा सबसे पहला जो चैप्टर है उसका नाम क्या है? Basics of capital market. अब देखिए बुक का नाम क्या है? Capital market and securities law. पूरी बुक में पढ़ना ही क्या है हमने? Capitalmarket के बारे में और securitieslaws के बारे में। अगर हम capitalmarket की बात करें, ठीक है, तो उससे पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि जो हमारी जो फंडिंग की रिक्वायरमेंट है वो क्या होती है मार्केट में। मार्केट में फंडिंग की रिक्वायरमेंट क्या होती है? शॉर्ट टर्म से लेके मीडियम टर्म, मीडियम से लेके लॉन्ग टर्म, ठीक है। तो जो moneymarket है वो हमारी क्या है कि जो शॉर्ट टर्म की जो रिक्वायरमेंट है पैसे की उसको पूरा करता है, और जो capitalmarket है वो मीडियम से लेके लॉन्ग टर्म जो हमारी पैसे की रिक्वायरमेंट है, तो मनी की रिक्वायरमेंट है, उसको पूरा करता है capitalmarket, ठीक है। तो moneymarket क्या है, जो हमारी शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट है पैसे की उसको पूरा करता है, और जो capitalmarket है वो मीडियम टू लॉन्ग टर्म जो रिक्वायरमेंट है मनी की, ठीक है, उसको पूरा करता है, ठीक है। अब जो ये चैप्टर है ये है Basics of capitalmarket. इसके बाद जो सेकंड चैप्टर आएगा वो बात करेगा secondarymarket के बारे में। अब आपको पता ही है कि मार्केट जो होती है बेटा दो तरह की होती है, एक प्राइमरी मार्केट, एक secondarymarket. प्राइमरी क्या है कि जब company first time securities issue करती है, जैसे कंपनी क्या है कि शेयर्स को, शेयरहोल्डर्स को जब शेयर्स इशू करती है, जैसे मान लीजिए कंपनी फर्स्ट टाइम इशू कर रही है आईपीओ ला के। आईपीओ क्या होता है? इनिशियल पब्लिक ऑफर, ठीक है। कंपनी जब फर्स्ट टाइम पब्लिक को ऑफर करती है shares, it is called IPO. वही company second time, third time जब कंपनी को ऑफर करती है शेयर्स, ठीक है, तो उसे क्या बोलते हैं? एफपीओ, फर्दर पब्लिक ऑफर बोलते हैं या फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर बोल देते हैं। उसके अलावा कंपनी डायरेक्टली फिर शेयर्स को, शेयरहोल्डर को इशू करती है shares by way of right shares, ठीक है। उसके अलावा बहुत सारे मेथड्स हैं, जैसे डिबेंचर्स इशू करना, बॉन्ड्स इशू करना, जिससे क्या है कि एक कंपनी पैसा रेज कर सकती है इन्वेस्टर से, ठीक है। तो इस चैप्टर में जो बात होने वाली है सारी की सारी हमारी, वो Basics of capitalmarket के बारे में, कि फाइनेंशियल सिस्टम वर्क कैसे करता है, उसमें जो हमारा जो सेंसेक्स कैसे वर्क करता है, ठीक है। उसके अलावा, ठीक है, बेसिक जो बातें हैं वो हम सारे डिस्कस करेंगे, ठीक है। सेंसेक्स है, निफ्टी है, ये तो चलो किसका पार्ट आ गया, secondarymarket का, ठीक है। यहाँ पे क्या है, फाइनेंशियल सिस्टम। जैसे इसमें हम क्या बातें करने वाली हैं, capitalmarket के बारे में, moneymarket के बारे में, ठीक है, फाइनेंशियल सिस्टम के बारे में। अब फाइनेंशियल सिस्टम क्या है कि पैसों से जुड़ा हुआ सिस्टम। अब फाइनेंशियल सिस्टम में क्या है, एक तो जैसे कि हमारा moneymarket आ गया, मैंने बताया आपको, capitalmarket आ गया, उसके अलावा इंश्योरेंस हो गया। जैसे अब इंश्योरेंस भी एक फाइनेंशियल मार्केट का प्रोडक्ट है, म्यूचुअल फंड है, ये फाइनेंशियल मार्केट का प्रोडक्ट है, ठीक है ना। तो मतलब सिस्टम में क्या है, हमारे सिलेबस में क्या है, जो टॉपिक्स हैं वो स्कैटर्ड हैं। कुछ टॉपिक्स इस चैप्टर में मिलेंगे, कुछ secondarymarket में मिलेंगे, कुछ आगे जाएंगे, ठीक है। तो हमारा जो सिलेबस है वो क्या है कि कुछ बेसिक बातें हैं, जैसे इस चैप्टर में, नेक्स्ट चैप्टर हम करेंगे secondarymarket वाला, बेसिक बातें हैं। और जो मेजोरिटी चैप्टर है वो क्या है, लॉज के रिगार्डिंग है, securitieslaws हैं, जैसे जैसे कि Securities and Exchange Board of India Act हो गया हमारा, ठीक है, सकरा हो गया, सिक्योरिटीज कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन एक्ट हो गया। तो हम securitieslaws भी पढ़ेंगे और बेसिक्स भी पढ़ेंगे। पुराना सिलेबस जो था हमारा वो रिवर्स कर दिया था उन्होंने। वो था securities laws and capital market, ठीक है। उससे पिछला था ऐसे था capital market and securities law. देखिए बनता कैसे है, ऐसे जैसे अब है ये capital market and securities law. तो पहले बेसिक्स फिर लॉज के बारे में पढ़ाया जाए। तो अब यही है कि पहले बेसिक्स है फिर लॉज है, ठीक है। एंड आई होप कि आप अच्छे से समझना, ठीक है, अच्छे से समझेंगे और फिर अच्छे से एग्जाम दे के आएंगे। तो टॉपिक बिल्कुल आसान है इस चैप्टर के, बढ़िया टॉपिक्स हैं, समझ आएंगे। और जो सेकेंडरी सेकंड चैप्टर है secondarymarket का, वो इससे भी बढ़िया इंटरेस्टिंग चैप्टर है वो, ठीक है। चलिए बेटा स्टेप बाय स्टेप हम बढ़ेंगे आगे। सबसे पहले क्या है, फाइनेंशियल सिस्टम या फाइनेंशियल सेक्टर। अब देखिए फाइनेंशियल सिस्टम क्या है, जहाँ पे पैसे का ट्रांसफ़र होता है, पैसे का लेन देन है, पैसे का ट्रांसफ़र है, वो सब किस में आता है, फाइनेंशियल सिस्टम में आता है, ठीक है। तो कहते हैं कि फाइनेंशियल सिस्टम है या फाइनेंशियल सेक्टर है, एक ऐसा सिस्टम है या सेक्टर है that allows the transfer of money between savers यानी इन्वेस्टर्स एंड बोरोवर्स। होता क्या है, मनी का सिस्टम क्या है, आप पैसे कमाते हैं, खर्चते हैं या कुछ बचा लेते हैं, जो बचा लेते हैं फिर क्या करते हैं, कोशिश करते हैं फिर कुछ ब्याज आ जाए, इन्वेस्टमेंट हो जाए, कैपिटल एप्रिसिएशन हो जाए, ठीक है, यही कुछ है, यही पैसे का काम होता है। Every modern economy is based on a sound financial system. बिल्कुल देखो जैसे इंडिया है, पहले यहाँ पे क्या था, सिक्योरिटीज मार्केट इतनी ज़्यादा स्ट्रांग नहीं थी, हेल्दी नहीं थी, ठीक है। तो अब क्या है, जैसे सेबी ने बहुत टाइम लगाया, पूरा सेबी एक जैसे आया, सेबी एक्ट 1902, तो उसके बाद से खास करके, ठीक है, उससे पहले भी सिक्योरिटीज लॉ सिस्टम चलता था, पर सेबी एक्ट आने के बाद क्या एक प्रॉपर मैकेनिज्म बनाया गया, रेगुलेटरी फ्रेमवर्क सख्त किया गया और जो रेगुलेटरी जो अपना सिक्योरिटीज मार्केट थी उस पर फोकस किया गया। अब आपको पता है कि 15-16 साल का बच्चा है, उसको ही पता है कि मुझे क्या है कि क्या पैसा लगाना है सिक्योरिटीज मार्केट में। कम से कम एक चीज़ तो सबको पता है, सिप, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। हर बंदा क्या है कि कुछ ना कुछ म्यूचुअल फंड में लगाना चाहता है। शेयर मार्केट में रिस्क है तो बंदा कहता है चलो म्यूचुअल फंड में लगा दो, ठीक है। तो ऐसा sound financial system which helps in production, capital requirement and economic growth by encouraging saving habits, mobilizing savings from households and other segments and allocating them into productive uses such as trade, commerce, manufacture, etc. तो सिंपल है, जैसे मान लीजिए मैं एक इंडिविजुअल हूँ, आप इंडिविजुअल हैं, ठीक है। अब हमारे पास जैसे हमने बात की कि हम पैसा कमाते हैं, कुछ पैसा बचा लेते हैं, तो सरकार को ये होता है कि पैसा इस तरीके से सिस्टम में आए तो इकॉनमी है वो आगे बढ़े। अगर हम पैसा कैश जो है बचा के अपने घर में रख लेंगे तो उसको इकॉनमी को कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा उसका, ठीक है। तो गवर्नमेंट ये चाहती है कि पैसा मार्केट में आए, किसी न किसी तरीके से मार्केट में आए, स्टॉक मार्केट में आए, ठीक है। आगे मार्केट जो है, ठीक है, वो लेंडिंग करे, ठीक है, लोन दे या हम इन्वेस्ट करें शेयर्स मार्केट में जैसे, ठीक है, वो पैसा कंपनीज के हाथ में आए, कंपनीज प्रोडक्शन करें।
प्रोडक्शन से क्या हो, एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट से सेम वही चीज़ें हो, लोग पैसा कमा रहे हैं तो खर्चें, जैसे आगे मार्केट चले, लोग सेव करें, फिर वो मार्केट में इन्वेस्ट करें, फिर वो कंपनी में आए, फिर प्रोडक्शन हो, सेविंग्स हो, ये सब चलता रहे, ठीक है। तो ये इकॉनमी का एक साइकिल होता है, साइकिल होता है जो साइकिल इस तरीके से चलता है। जैसे कोविड आया 2020 में, उस टाइम क्या हुआ, सब कुछ बंद हो गया, लोगों की इनकम बंद हो गई, काम पे जाना बंद हो गया, तो इकोनॉमिक ग्रोथ जो थी बिल्कुल वहीं पे ठप हो गई, रुक गई, ठीक है ना। तो ये चीज़ें होती हैं बेटा। A financial system can operate on global, regional और फर्म स्पेसिफिक लेवल। बिल्कुल financial system comprising a set of complex and closely interconnected financial institutions, market instruments, services, practices and transaction. बिल्कुल फाइनेंशियल सिस्टम में सब कुछ आता है। जैसे आप देखिए, हम अगर बात करें फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की, तो हमारे यहाँ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस क्या हैं? बैंक्स हैं, इंश्योरेंस कंपनीज हैं, एन बी एफ सीज हैं, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज हैं, ठीक है। ये सब क्या है, हमारे म्यूचुअल फंड्स हो गए, ये सब क्या है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, ठीक है। उसके बाद आते हैं कि फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स, शेयर्स हैं, शेयर्स में प्रेफरेंस शेयर्स हैं, इक्विटी शेयर्स हैं, फिर डेट हैं, डेट में क्या आता है, डिबेंचर्स आते हैं, बॉन्ड्स आते हैं, ठीक है, फिर कन्वर्टिबल भी आ जाते हैं, जो हाइब्रिड इंस्ट्रूमेंट बोलते हैं, convertible debentures, convertible preference shares वगैरह, ठीक है। ये क्या आ गए फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट। फिर फाइनेंशियल सर्विस प्रोवाइडर्स आते हैं, जैसे ब्रोकर्स आ गए, ठीक है, मर्चेंट बैंकर्स आ गए, ठीक है, क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज आ गई, ये सब क्या है, फाइनेंशियल इंटरमीडिएरीज हैं बीच में, फाइनेंशियल इंटरमीडिएरीज हैं जो आपको फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो इन सबको मिला के क्या बनता है बेटा, इन सबको मिला के बनता है हमारा एक फाइनेंशियल सिस्टम, ठीक है। चलिए, आप कहते हैं कोई भी जो फाइनेंशियल सिस्टम है वो क्या इंपॉर्टेंट फंक्शन परफॉर्म करता है। सबसे पहले यही है कि जब आप पैसा कमाते हो तो सेविंग हो हमारे पास, तो सेविंग हम आगे इन्वेस्ट कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट के मौके होने चाहिए। और हम इन्वेस्टमेंट हमेशा वहाँ कोशिश करते हैं करने की जहाँ पे कुछ लिक्विडिटी हो। जैसे अब आपसे पूछा जाए कि मोस्ट लिक्विड एसेट क्या है, तो प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो प्रॉपर्टी में क्या होता है कि जैसे इमूवेबल प्रॉपर्टी है तो यहाँ पे कुछ लोग लगाते हैं, कुछ पसंद करते हैं, ठीक है। अगर मुझसे पूछो मेरा पर्सनल जो एक्सपीरियंस है, ठीक है, तो मेरी सारी इन्वेस्टमेंट अब तक क्या है, प्रॉपर्टी में रही है। तो ये कोई बहुत अच्छा एक्सपीरियंस नहीं है, क्योंकि जब एक ही जगह आप सारा इन्वेस्टमेंट कर लेते हो तो उससे क्या है कि आपका जो एसेट एलोकेशन खत्म हो गया, तो उसमें क्या है कि मान लो वो प्रॉपर्टी ने अगर आपको रिटर्न ना दी, ठीक है, वो प्रॉपर्टी ने आपको रिटर्न ना दिया, प्रॉपर्टी फिर फिक्स फंस गई, आपको पैसा चाहिए वो बिक नहीं रही, तो फ़ायदा क्या है फिर। तो हमारा एक सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो होता है एसेट एलोकेशन, जिसको हम क्या बोलते हैं, पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन। तो वो होना ज़रूरी होता है। क्या होना ज़रूरी होता है बेटा, पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन। यानी कभी भी आपका जो पोर्टफोलियो है एक ही जगह ना हो, आपका जो पैसा है that must be diversified, that must be invested in the diversified way. एक जगह पे ना लगा हो, कुछ प्रॉपर्टी में है, कुछ शेयर्स में है, कुछ म्यूचुअल फंड्स में जा रहा है आपका, ठीक है, कुछ गोल्ड में है, तो इस तरीके से कभी एक जगह लॉस हो भी जाए तो आपकी बाकी की एसेट्स क्या हैं उस लॉस को कवर कर लेती हैं। चलो मान लीजिए रिटर्न थोड़ी कम हो सकती है, एक एवरेज रिटर्न आ जाती है, बट फिर भी क्या है कि कम से कम आपको जो एक शौक होता है वो नहीं लगता, ठीक है। जो एक लॉस का शौक है, या मान लीजिए कल को बच्चे की शादी करनी है, प्रॉपर्टी आपने ले लेके रखी है, पढ़ाई करनी है, प्रॉपर्टी आपने लेके रखी है, प्रॉपर्टी बिक्री नहीं, फिर क्या करोगे, ठीक है। तो ये बात होती है। Saving function, public saving find their way into the hands of those in production through the financial system. बिल्कुल जो मैंने बताया कि अगर एक फाइनेंशियल सिस्टम स्ट्रांग होगा तो जिन लोगों को पैसा चाहिए उनके पास वो पैसा जो है पहुंच जाएगा, ठीक है। और जिनके पास सेविंग्स हैं वो पैसा अच्छे से इन्वेस्ट कर पाएंगे, सेविंग्स के ऊपर कुछ इनकम कमा पाएंगे, और जिन लोगों को चाहिए उन लोगों को मिल जाएगा। जैसे कंपनीज को चाहिए तो उनको आईपीओ के जरिए, एफपीओ के जरिए मिल जाएगा, या वो बैंक से लोन ले लेंगी, अल्टीमेटली पब्लिक का पैसा उनके पास पहुंच जाएगा किसी न किसी फॉर्म में, ठीक है ना। चलिए, financial claims are issued in the money and capital markets which promise future income flows. The funds with the producers results in the production of goods. ये बेसिक सी बातें हैं जो ट्वेल्थ क्लास में पढ़ते थे हम बिजनेस वगैरह में, ठीक है। And services thereby increasing society living standards. तो यही है, जब फंड्स जब प्रोड्यूसर्स के पास जाएगा, मैन्युफैक्चरर के पास जाएगा, तो एक तरह से वो इफेक्टिवली चैनलाइज हो गया, वो एफिशिएंटली एंड इफेक्टिवली चैनलाइज हो गया। जैसे रिलायंस इंडस्ट्री है, तो रिलायंस इंडस्ट्री का हम क्या यूज़ करते हैं, जैसे देखा होगा सिम यूज़ करते हैं जियो का, रिटेल सर्विसेज देते हैं। तो मतलब वही कंपनीज आप ही के पैसे से आपको सर्विसेज देती हैं, और जो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं तो उनका कुछ प्रॉफिट है, प्रमोटर्स, डायरेक्टर्स, इन्वेस्टर्स का, वो चीज़ है, ठीक है। लिक्विडिटी फंक्शन, ये तो सबसे इंपॉर्टेंट सी मैंने बताया। तो देखो कभी भी इन्वेस्टमेंट जो होती है या फाइनेंशियल मार्केट में लोग तभी पैसा लगाना पसंद करते हैं जब कल को उनको वो पैसा मिल जाए एज पर their need. जैसे आप बैंक में ही पैसा रखते हैं, कुछ सेविंग अकाउंट में रखते हैं, कुछ एफ डीज होती हैं, तो एफ डी में भी क्या होता है, ठीक है, एफ डी में बेशक आप पाँच साल की करवाते हो, पर आपको नीड होती है तो कम से कम आप एफ डी वो तोड़वा के आप पैसा निकलवा सकते हो। और ऐसी प्रॉपर्टी में क्या है कि हमें बस यहाँ पे एक दिक्कत रहती है कि यार कल को पैसा मिल नहीं पाता, बिक नहीं पाती, ठीक है। शेयर्स में जब मर्जी बेच दो, अगर वो शेयर्स बहुत ज़्यादा इलिक्विड नहीं है, ठीक है, कई बार शेयर बिक ही नहीं रहा होता, वो बायर नहीं खड़ा होता, that is a exceptional circumstances, ठीक है। लिक्विडिटी फंक्शन में क्या आ गया, the financial markets provide the investor with the opportunity to liquidate investments like stocks, bond, debenture whenever they need the fund. जैसे मेरी कुछ सेविंग्स क्या है म्यूचुअल फंड में है, ठीक है, कुछ सेविंग्स मेरी शेयर्स में है, मेजोरिटी मैंने आपको बताया कि that is in the real estate. तो whenever I want to sell I can sell. तो ये मुझे क्या है कि फ़ायदा देता है, ठीक है, फाइनेंशियल सिस्टम में पैसा लगाने का, भाई whenever I need money I can get that money, ठीक है। नेक्स्ट है पेमेंट फंक्शन। देखो हमारे देश में क्या है कि पहले ही बड़ी दिक्कत थी, कोई भी लेन देन है कैश में होगा।
अब तो आपको पता ही है यूपीआई हो गया, ठीक है, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस सिस्टम है, पेटीएम है, गूगल पे है, फ़ोन पे है, बड़ा कुछ है, जियो पे वगैरह आ गया अब तो, ठीक है, बहुत कुछ है। तो कहने का भाव क्या है कि यानी कि जब तक क्या है कि पेमेंट का कोई सिस्टम स्ट्रांग नहीं होगा तब तक भी इकॉनमी आगे नहीं बढ़ पाती। जैसे अब जैसे हमारा क्या है कि डिजिटल सिस्टम होने के कारण जब से हमारा ये ऑनलाइन इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, डिजिटल इंफ्रा हो गया इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ पेमेंट, ठीक है, तो उसके बाद क्या है कि हर एक बच्चा बड़ा सब क्या है कि उसको कोशिश होती है कि पेमेंट यार ऑनलाइन ही कर दो, सामान खरीदते हैं, ठीक है, जिसकी पक्के की पेमेंट है वो कैश में क्यों देगा, अगला कहेगा मैं तो ऑनलाइन ही रहूँगा, ठीक है, मैं क्यों कैश निकलवाता फिर कैश तो एक तरह से कहना विस्फोटक टाइप है, ठीक है, चोरी हो गया, गिर गया, कुछ है, ठीक है। तो एक मैं बता दूं, हमारे इंडिया में जो ये जो ऑनलाइन सिस्टम है, ठीक है, पेमेंट का, ये कौन कंट्रोल करता है? आरबीआई की सब्सिडरी है NPCI, national payment corporation of India. जैसे जो जो भी ये ऑनलाइन सिस्टम आप देखते हो, आईएमपीएस है, आरटीजीएस है, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट हो गया, या नेफ्ट है, एनईएफटी, ठीक है, तो ये सब क्या है कि कौन देखता है बेटा? ये सब देखता है आरबीआई क्या आगे सब्सिडरी है एनपीसीआई, ठीक है, national payment corporation of India, ठीक है जी। चलिए, the financial system offers a very convenient mode of mode for payment of goods and services. Cheque system, credit card system etcetera are the easiest methods of payment. अब तो सिस्टम भी कैसे कैसे आ रहे हैं कि जैसे आपको कैश निकलवाना है तो आपको डेबिट कार्ड चाहिए, तो डेबिट कार्ड सिस्टम भी ख़त्म, तो यूपीआई से भी क्या है कि आप बैंक से पैसा विड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। The cost and time of transactions are drastically reduced, ठीक है। जैसे हमने वही बात कर रहे हैं ना, जैसे हम हमें फ़ीस लेनी होती है आप लोगों से, तो क्या लगते हैं सर गूगल पे कर दें, हमने गूगल पे कर दो, तो within a fraction of second payment हमें आ जाती है, ठीक है। तो मतलब इतनी फास्ट पेमेंट होती है कि आपने पेमेंट की उधर मैसेज आ गया, हाँ जी आ गया। तो पहले ये सिस्टम था नहीं, तो टेक्नोलॉजी का बहुत फ़ायदा हुआ है इस चीज़ का। कुछ एक नुकसान भी एक्सेप्शनल केसेज हैं, अगर आप टेक्नोलॉजी को सही तरीके से हैंडल नहीं करते, यूज़ नहीं करते, जो भी सेफ्टी प्रिकॉशंस होते हैं, मेजर्स होते हैं, वो नहीं लेते आप, तो फिर तो दिक्कत भी हो सकती है, ठीक है। रिस्क फंक्शन, अब रिस्क फंक्शन में क्या आता है, जैसे देखो हम ये चाहते हैं कि लाइफ में हमारी ग्रोथ हो, बट कई बार क्या होता है कि ग्रोथ के चक्कर में, अपनी घूमने फिरने के चक्कर में, ऐश के चक्कर में हम most of the time risk को मैनेज करना भूल जाते हैं। जैसे मैं एक इंडिविजुअल हूँ, आप एक इंडिविजुअल है, ठीक है, तो मेरे बच्चे भी हैं, मुझे परिवार चलाना है। एक चीज़ का खतरा हमेशा होता है कि चल सब बढ़िया चल रहा है, पर एक चीज़ का क्या होता है कि हाँ भाई यार कल को मेरी हेल्थ ख़राब हो गई, ठीक है, तो सारा सिस्टम बिगड़ सकता है फाइनेंशियल। उसके लिए क्या मैंडेटरी होती है, क्या कंपलसरी हमारे लिए? हेल्थ इंश्योरेंस। उसके अलावा बाय द वे डेथ हो जाती है किसी इंडिविजुअल की, तो उसके लिए टर्म इंश्योरेंस होगी, ठीक है। तो कहने का भाव क्या है कि ये सब क्या है, रिस्क फंक्शन के लिए क्या है, इंश्योरेंस कंपनी है। तो फाइनेंशियल सिस्टम रिस्क फंक्शन को भी बड़े अच्छे से हैंडल करता है, ठीक है, एज पर द जो भी क्राइटेरिया है, इंश्योरेंस करवा लो जैसे, ठीक है। The financial markets provide protection against life Life insurance, health insurance, income risk वगैरह। जैसे इनकम रिस्क वगैरह क्या होती है, जैसे वही मैंने बताया कि कोई बंदा डिसेबल हो जाता है, ठीक है, तो घर बैठा है तो उसके लिए भी इंश्योरेंस हो जाती है कि आप घर बैठे हो तो ठीक है, आपको उतने टाइम के लिए इतने पैसे मिल जाएंगे ऐसा। जैसे मेरा एक लोन चल रहा है एच डी एफ सी से, तो मैंने लोन को भी क्या करा रखा है, इंश्योर करवा रखा है। कि कल को कुछ होता है, डिसेबलमेंट होती है परमानेंट या डेथ होती है, तो लोन ऑटोमेटिक माफ़ हो जाएगा, ठीक है। चलिए, the financial market provide protection against life, health and income risk. These are accomplished through the sale of life and health insurance. ठीक है, इसको कैसे अकम्प्लिश करते हैं कि आप इंश्योरेंस ले लो, ठीक है, रिस्क को कैसे कवर करोगे, विद इंश्योरेंस, ठीक है। एंड प्रॉपर्टी इंश्योरेंस पॉलिसी, जैसे आप देखो, जैसे हिमाचल में बाढ़ आई थी, हिमाचल में जब फ्लड्स आई या उत्तराखंड में 2013 में फ्लड्स आए, ठीक है, उस समय क्या दिक्कत हुई, वहाँ लैंड स्लाइडिंग हुई, आपको याद होगा, फ्लड्स आए, तो वहाँ पे दिक्कत क्या हुई, ठीक है, लोगों के घर ख़त्म हो गए। अगर यही घरों की इंश्योरेंस हुई होती, ठीक है, घर के इंश्योरेंस हुई होती तो सारा क्लेम मिल जाता उनको, ठीक है, उनको तो घर का नहीं पता लगा घर गए का, ठीक है ना। The financial markets provide immense opportunities for the investors to hedge himself against और reduce the possible risk involved in various investment. तो जो फाइनेंशियल मार्केट्स हैं ये बिल्कुल एक अपॉर्चुनिटी देती है, ठीक है, कि आप क्या है कि आप ग्रोथ कीजिए, मेहनत कीजिए और साथ में क्या है कि अपना रिस्क कवर कीजिए। देखिए जो बड़े लोग होते हैं वो क्या करते हैं, कभी भी वो बिजनेस चलाते हैं तो कंपनी बनाते हैं। जैसे अनिल अंबानी का केस देख लो, लोगों को लगेगा वो इंसॉल्वेंट हो गया, कंगाल हो गया। अरे वो नहीं कंगाल हुआ, कंपनी कंगाल हुई है, और जिनका जो इन्वेस्टर्स है बाकी के वो कंगाल हुए हैं। उनका तो आज भी वही एंजॉय है, पूरी लाइफ बढ़िया से जीते हैं, ठीक है, मस्त परस्ती ऐश परस्ती सब चलता है, क्योंकि उनका सिस्टम क्या था, वो बनाते हैं लिमिटेड लिबिलिटी कंपनी, यानी कंपनी फॉर्म बनाते हैं तो उनको पता है कि लिबिलिटी क्या है कंपनी की, लिमिटेड है, ठीक है, मेंबर की लिबिलिटी क्या है, लिमिटेड है, ठीक है, बनाएंगे क्या कंपनी। और दूसरी तरफ से क्या है कि हमको एक हमेशा काम करना चाहिए, अपना जो डाउनवर्ड रिस्क है उसको लिमिट करने के लिए we must have an insurance always, ठीक है, हमारे लिए एक इंश्योरेंस होनी चाहिए। जैसे हमारे को एक हेल्थ इंश्योरेंस तो मैंडेटरी है, होनी ही चाहिए। उसके अलावा टर्म हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। हेल्थ इंश्योरेंस में आपको पता ही है कोई बीमारी लग गई, कोई प्रॉब्लम आ गई तो कंपनी क्या है कि वो आपका जो भी खर्चा है हॉस्पिटलाइजेशन का, ठीक है, मेडिसिन का, वो सब रीइम्बर्स करती है। और टर्म इंश्योरेंस में क्या, क्या होता है कि जो इंडिविजुअल है जो टर्म पॉलिसी ले रहा है, कि जब भी उसकी डेथ हो जाती है during the tenure of the policy, तो एक लिमिट, लिमिट एक अमाउंट होती है, फिक्स्ड अमाउंट, 50 लाख जैसे हो गया, करोड़ रुपया हो गया, जैसे मान लो 50 लाख की पॉलिसी करवाते हैं हम, तो डेथ हो जाती है उसके दौरान, पॉलिसी के दौरान जब तक किस्तें भर रहे हो तो आपको पैसा सारा मिल जाएगा, ये आपको नहीं मतलब घर वालों को मिलेगा, आपको नहीं मिलेगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट है पॉलिसी फंक्शन।
इसमें क्या आता है बेटा, the government intervenes in the financial system to influence macro economic variable like interest rates, inflation. ये सारा देखो, अब गवर्नमेंट कैसे कंट्रोल करती है सारा, थ्रू आरबीआई। अब आरबीआई आपको पता है कि इंडिपेंडेंट बॉडी है। आरबीआई कैसे मैनेज करती है इस चीज़ को, जैसे आपको पता है कि रेपो रेट्स होते हैं, ठीक है, रेपो रेट्स हैं, रिवर्स रेपो रेट्स हो गए, ठीक है, रेपो रेट है, रिवर्स रेपो रेट है, एसएलआर है, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियोज वगैरह, ये सब क्या है, पॉलिसी मेजर्स हैं जिससे क्या है कि जो गवर्नमेंट है वो मार्केट में कंट्रोल करती है, ठीक है, जो मैक्रो इकोनॉमिक फंक्शंस, जैसे महंगाई बढ़ रही है, ठीक है, जब महंगाई बढ़ रही होती है, ठीक है, इन्फ्लेशन इंक्रीज हो रहा होता है, यानी कि मार्केट में डिमांड ज़्यादा है, पैसा ज़्यादा है, डिमांड आने के कारण इन्फ्लेशन, ठीक है, उससे हो रहा है, तो उसके लिए क्या करती है गवर्नमेंट, गवर्नमेंट करती है कि ब्याज को बढ़ाती है। मार्केट में ब्याज बढ़ेगा तो लोग पैसा कम उधार पे लेंगे, ठीक है, और फिर क्या है कि उससे क्या है कि मार्केट में डिमांड कम होगी, इन्फ्लेशन कम होगा। दूसरा क्या है कि गवर्नमेंट क्या कर, सॉरी, आरबीआई क्या करती है, सीआरआर बढ़ा दी, कैश रिजर्व रेशियो बढ़ा दी, एसएलआर बढ़ा दी, ठीक है, जैसे क्या है कि मार्केट में लिक्विडिटी कम हो जाए, रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेंगे, इसे लोग कम उधारा लेंगे, ठीक है। और उसके अलावा ये सीआरआर एसएलआर बढ़ा दिया, यानी मार्केट से लिक्विडिटी सक आउट करोगी, ठीक है, मार्केट से लिक्विडिटी निकाल लो, कैश निकाल लो, जब कैश ही कम होगा तो डिमांड कम रह जाएगी ऑटोमेटिकली, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है, गवर्नमेंट क्या करती है, जरिए आरबीआई के मार्केट में जो मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसीज़ हैं उसको कंट्रोल करती है, ठीक है ना। आपको ये सारा समझ आया कैसे कैसे है। अगर फंक्शंस की बात करें तो फॉर्म्ड बाय फाइनेंशियल सिस्टम, तो सेविंग फंक्शन में क्या है कि लोग पैसा कमाते हैं, सेव करते हैं, आगे निवेश करते हैं, ठीक है। अब निवेश किया है तो एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, लिक्विडिटी, कि हमारा पैसा लगा है तो निकल भी आए कल को, ठीक है। और मैंने बताया कि लिक्विडिटी का जो हो गया मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, मैंने एग्जांपल आपको बहुत अच्छी दी थी, जैसे most of the people do not want to invest in the immovable property, reason being एक तो साइज ऑफ वैल्यू साइज बहुत बड़ा होता है, साइज जो है आपका प्रॉपर्टी का नहीं बोल रहा मैं, पैसे की बात कर रहा हूँ। जैसे सौ गज का घर भी लेना है, सौ गज का प्लॉट लेना है, तो वही कम से कम दस पंद्रह बीस लाख का होता है मिनिमम टू मिनिमम, ठीक है। और पेमेंट फंक्शन में क्या है कि जो लोगों का लेन देन है, पहले सारा कैश में था, ऑनलाइन इतना सिस्टम था नहीं, लोग बैंकिंग से नहीं जुड़े थे, आजकल हर बंदे का बैंक का खाता है, ठीक है। और ये जनधन योजना जब आई थी उसके लिए और ज़्यादा इंक्लूजन हो गया, फाइनेंशियल इंक्लूजन, लोगों ने बहुत खाते खुलवाए, जिससे सबका बैंक अकाउंट है, ठीक है, सब ट्रांजेक्शन करते हैं गूगल पे वगैरह पे, ठीक है। रिस्क फंक्शन हमने बताया कि रिस्क फंक्शन में क्या है कि ये इसमें क्या रहता है कि हाँ कि जो हमारे रिस्क है, जैसे हेल्थ का रिस्क है, डेथ का रिस्क है, तो हम पॉलिसी लेके different different types of policies provide करती हैं इंश्योरेंस कंपनीज, तो हम पॉलिसी लेके अपने जो डाउनवर्ड रिस्क है उसको एक लिमिटेड कर देते हैं। रिस्क को कभी एलिमिनेट नहीं किया जा सकता, याद रखना, रिस्क कभी ख़त्म नहीं हो सकता।
रिस्क को आप कभी एलिमिनेट नहीं कर सकते, बट आप रिस्क को लिमिट कर सकते हैं। जैसे मैंने बताया कि पॉलिसी ले ली, अब हेल्थ इंश्योरेंस लेने से क्या बीमारी नहीं लगेगी? क्या लगेगी? बंदा मरेगा नहीं? मरेगा। डेथ जो होना डेथ होनी डेथ हो जानी है, जो बीमारी लगनी लगी जानी है। तो मेन ये है कि कल को दिक्कत आ गई तो फाइनेंशियल जो एक सडन फाइनेंशियल शॉक है वो ना लगे, वो इंश्योरेंस कंपनी अब्जॉर्ब कर ले, ठीक है, ऐसा बस। चलिए बेटा, पॉलिसी फंक्शन की हमने बात की अभी। नेक्स्ट है फाइनेंशियल मार्केट जो है मेनली कहते हैं दो भागों में डिवाइडेड है, दो जगह पे। एक आपको पता ही है moneymarket, दूसरा capitalmarket. Moneymarket जो है बेटा ये हमारी पूरी करता है शॉर्ट टर्म नीड्स, ठीक है। moneymarket जो है हमारी क्या पूरी करता है? Short term needs. हमारी जो शॉर्ट टर्म नीड्स हैं वो कौन पूरा करता है? moneymarket, ठीक है। जो capitalmarket है वो क्या पूरी करती है हमारी? Medium to long term needs, ठीक है। ये सब लिखा हुआ है, थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ, सब समझ आ जाए आपको अच्छे से। पहले medium and long term needs, basically long term होता है, ठीक है, medium and long term needs, यानी किसी कंपनी को शॉर्ट टाइम के लिए पैसा चाहिए तो पैसा इकट्ठा करेगी moneymarket से, ठीक है। जैसे गवर्नमेंट को शॉर्ट टर्म के लिए चाहिए होता है तो आरबीआई क्या इशू करती है, आपको देखा होगा, टी बिल्स, ट्रेजरी बिल्स, ठीक है। तो capitalmarket क्या है? तो medium and long term need पूरी करती है। moneymarket को याद रखना, रेगुलेट कौन करता है? RBI, Reserve Bank of India. Capitalmarket का आपको पता ही है, इसको कंट्रोल करता है SEBI, Securities and Exchange Board of India. Moneymarket को आरबीआई कंट्रोल करता है, दिखता है, capitalmarket को सेबी करता है, ठीक है ना। चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं। Financial market and is mainly divided into moneymarket, capitalmarket. तो moneymarket एक सेगमेंट है फाइनेंशियल मार्केट का, जहाँ पे जो borrowings and lending of short term funds takes place. तो बात कर रहा हूँ कि यहाँ पे जो पैसे का लेन देन है वो शॉर्ट टर्म बेसिस पे है, ठीक है। The maturity of the money market instruments ranges from one day to one year. तो एक दिन से लेके एक साल तक की मैच्योरिटी पीरियड होता है जो इसमें इंस्ट्रूमेंट कवर्ड होते हैं। In India this market is regulated by RBI, the Reserve Bank of India. और जो मैंने बताया कि सेबी जो है, ठीक है, वो किसको देखता है बेसिकली? capitalmarket को, ठीक है, capitalmarket को। कुछ एक इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो SEBI in consultation with the RBI साथ में इसको रेगुलेट करता है, ठीक है। The nature of the transaction in the market is such that they are large in amount and high in volume. बिल्कुल, बेसिकली इसमें क्या होता है, जैसे बैंक्स हैं, एनबीएफसीज हैं, गवर्नमेंट है, आरबीआई जैसे, तो ये लोग इसमें इन्वॉल्व होते हैं। छोटा मोटा बंदा moneymarket में इन्वॉल्व नहीं होता, ठीक है। जो स्मॉल इन्वेस्टर का जो ज़्यादा रोल नहीं होता है इसमें। मेजर जो होते हैं, जो बड़े इन्वेस्टर्स हैं, लाइक मैंने बताया बैंक्स हैं, ठीक है, और ये नहीं म्यूचुअल फंड्स हो गए, ठीक है, N B F C non banking financial companies, RBI होगी, ये बीच में इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है, यूजुअली moneymarket में।
Thus we can say that the entire market is dominated by the small number of large players, जो हम बात कर रहे हैं, ठीक है। The market consist of negotiable instrument having characteristics of liquidity. अब है ही शॉर्ट टर्म मार्केट है, यानी कि हाईली लिक्विड सिक्योरिटीज होती हैं इसमें। Quick conversion into money, the minimum transaction cost and no loss in value. Transaction cost obviously कम होगी, जो हाई वैल्यू होगी, ठीक है, लार्ज प्लेयर्स होंगे तो ऑब्वियसली क्या है कि कॉस्ट जो है वो कम होगी, ठीक है। No loss in value such as treasury bills, commercial papers, certificate of deposits etcetera. No loss in value मतलब कोई फ्लक्चुएशन नहीं है, ठीक है, प्राइसेस में कोई खास फ्लक्चुएशन नहीं होती, रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत थोड़ा होता है इस पर कि है ही कुछ टाइम के लिए। It performs a crucial role of providing an equilibrium mechanism to even out the short-term liquidity surpluses and deficits and therefore facilitate the conduct of monetary policy of the economy. बिल्कुल, जैसे शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट्स होती हैं इकोनॉमी की, तो बैंक्स है मान लो, तो बैंकों को कभी बार शॉर्टेज हो गई, एक बैंक को पैसे की शॉर्टेज होगी, तो दूसरे बैंक से वो क्या है कि पैसा ले सकता है कुछ टाइम के लिए, एक दिन के लिए, इवन कुछ आवर्स के लिए, उसको नोटिस मनी बोल देते हैं, कॉल मनी, नोटिस मनी ऐसे, ठीक है ना। चलिए, तो moneymarket की अगर हम बात करें तो इसमें जो बात है, रिक्वायरमेंट है पैसे की, वो क्या है, शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट, ठीक है। ड्यूरेशन जो होती है moneymarket इंस्ट्रूमेंट की वो वन डे से लेके वन ईयर तक की हो सकती है। और हमारे एग्जाम्पल लिखनी हो तो ट्रेजरी बिल्स हैं, कमर्शियल पेपर्स हैं, सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स, ये क्या हैं, और ये short term moneymarket instruments हैं। मेन मकसद क्या होता है कि मार्केट में जो प्लेयर्स हैं, ठीक है, जो खासकर याद रखना कि बेसिकली लार्ज प्लेयर्स इसमें इन्वॉल्व होते हैं, होते स्मॉल क्वांटिटी में बट वो लार्ज प्लेयर्स होते हैं इन वैल्यूज़ के हिसाब से अगर देखा जाए तो। मेन मकसद जो है moneymarket का, वो जो शॉर्ट टर्म लिक्विडिटी रिक्वायरमेंट्स हैं, किसी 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 के पास सरप्लस है शॉर्ट टर्म लिक्विडिटी, किसी के पास शॉर्टेज है, तो उसको इवन आउट किया जाता है, उसको ख़त्म किया जाता है, उसको पूरा किया जाता है एक तरह से, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बेटा capitalmarket, ठीक है। अगर हम बात करें capitalmarket की, तो capitalmarket क्या है आपको बताया मैंने, medium to long term, medium to long term जो रिक्वायरमेंट को पूरा करता है, ठीक है, वो capitalmarket है। जैसे हम शेयर मार्केट के अगर एग्जाम्पल लें तो जो शेयर मार्केट है, स्टॉक मार्केट है, ये क्या है, ये capitalmarket की एग्जाम्पल ही तो है, ये capitalmarket की एग्जाम्पल है स्टॉक मार्केट, ठीक है। चलिए अब capitalmarket की अगर हम बात करें, इसमें भी याद रखना capitalmarket जो है वो दो तरह की होती है, प्राइमरी मार्केट, secondarymarket, ठीक है। Primary market, secondary market. Primary market क्या है कि जहाँ पे फर्स्ट हैंड सिक्योरिटीज, एक कंपनी फर्स्ट हैंड सिक्योरिटीज इशू करती है, पैसा फर्स्ट हैंड रेस करती है इन्वेस्टर से, तो इन्वेस्टर्स को ही इशू की गई सिक्योरिटीज को डील किया जाता है मार्केट में, that is called secondarymarket. जैसे स्टॉक मार्केट है, स्टॉक मार्केट किसकी एग्जांपल है, secondarymarket, क्योंकि जब इशू हो जाती है इन्वेस्टर को सिक्योरिटीज, उसके बाद वो स्टॉक मार्केट में यानी स्टॉक एक्सचेंज पे वो सिक्योरिटीज लिस्ट होती हैं। जब वो सिक्योरिटीज इशू हो जाती हैं, ठीक है, जब कंपनी इशू कर चुकी होती है इन्वेस्टर्स को, तब जाके वो सिक्योरिटीज़ क्या है, लिस्ट होती हैं स्टॉक मार्केट में, ठीक है, दिस कॉल्ड सेकेंडरी मार्केट, ठीक है। तो प्राइमरी में याद रखना ये क्या है कि रिलेशन जो है वो कंपनी का किसके साथ है, इन्वेस्टर्स के साथ है, ठीक है। यहाँ पे जो रिलेशन है वो किसका है, इन्वेस्टर्स का इन्वेस्टर्स के साथ है। यहाँ पे डीलिंग इन्वेस्टर्स के इन्वेस्टर्स के साथ है, ठीक है। यहाँ डीलिंग कंपनी की इन्वेस्टर्स के साथ है। तो यहाँ पे पैसा रेस किया जा रहा है, ठीक है, कंपनी के द्वारा, ठीक है, इन्वेस्टर्स से। और सेकेंडरी मार्केट में जो कंपनी पैसा कोई रेज नहीं कर रही, शेयर्स इशू हो चुके हैं, ठीक है, बाद में वो दस वाला शेयर दो का बिके या दो सौ का बिके, कंपनी का उसमें कोई रोल नहीं है। बट हाँ, सेकेंडरी मार्केट ऑब्वियसली प्राइमरी मार्केट को अफेक्ट करती है। मान लीजिए कंपनी है एक्स वाई जेड लिमिटेड, उसने शेयर इशू किया दो सौ रुपये का, आज बाजार में केवल वो पचास रुपये का है। अब ये कंपनी दोबारा इशू लेना चाहती है, एफ पी ओ लाना चाहती है, फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर या फर्दर पब्लिक ऑफर मैंने बताया लाना चाहती है, तो कोई पैसा लगाएगा इस कंपनी में? नहीं लगाएगा। इन्वेस्टर कहेगा पहले ही हमारा सेवेंटी फाइव परसेंट डूब गया है, ठीक है ना। तो ऐसा, तो सेकेंडरी मार्केट का डायरेक्ट इम्पैक्ट रहता है किस पे, प्राइमरी मार्केट पे, ठीक है। Capital market is a part of financial system that is concerned with the industrial securities market, ठीक है। Capitalmarket क्या है, एक पार्ट ऑफ फाइनेंशियल सिस्टम है that is concerned with the industrial securities market, government securities markets and long term loan market, ठीक है। ये इंडस्ट्रियल सिक्योरिटीज मार्केट मतलब ये शेयर्स, डिबेंचर्स, बॉन्ड्स वगैरह, ठीक है। A market that serves the medium and long term liquid needs of the borrower, ठीक है। तो मैंने बताया ये मार्केट की क्या है, जो मीडियम टू लॉन्ग टर्म जो नीड्स हैं, सिक्योरिटी जो पैसे की नीड्स हैं, मनी नीड्स जो मीडियम टू लॉन्ग टर्म है, उसको मीटअप करती है क्या, फाइनेंशियल मार्केट, Capitalmarket, ठीक है। And therefore embraces all terms of lending and borrowing, हर तरह की इसमें मैंने बताया जैसे डिबेंचर्स है, बॉन्ड्स हैं, इवन जो बैंक लोन्स हैं वो भी क्या है, कैपिटल अपना Capitalmarket का पार्ट है। तो बैंक से लोन लेते हैं दस दस पंद्रह पंद्रह साल के, what is this, this is part of capitalmarket, ठीक है। The capitalmarket comprises institutions, mechanisms, institution मतलब बैंक्स हो गए हमारे, ठीक है, through which intermediaries, funds and long term funds are pooled and made available to business, government, individuals. बिल्कुल ये क्या है, एक फाइनेंशियल मार्केट है, ठीक है। फाइनेंशियल मार्केट का एक पार्ट है Capitalmarket, जिसमें क्या है कि लोग पैसा लगाते हैं, वो पैसा आगे चैनलाइज होता है, लोगों के पास जाता है, इंडस्ट्री के पास जाता है, ठीक है, वो आगे रोटेट होता है पैसा। इस तरीके से मैंने बताया था साइकिल जो है फाइनेंशियल वो आगे चलता रहता है, ठीक है। चलिए, the capitalmarket also encompasses the process by which securities already outstanding are transferred. बिल्कुल जो मैंने बताया कि आप जो Capitalmarket है उसमें दो है, प्राइमरी मार्केट, सेकेंडरी मार्केट। प्राइमरी में क्या है कि चलो आपने कंपनी ने पैसा रेस किया है इन्वेस्टर से आईपीओ के जरिए, एफपीओ के जरिए, डिबेंचर बॉन्ड्स इशू करके। और secondarymarket में क्या है कि वही सिक्योरिटीज जो प्राइमरी मार्केट में इशू की गई थी कंपनी के द्वारा, आगे वो डील होती हैं in the secondarymarket on stock exchange, ठीक है। This market is also referred to as barometer of the economy, ठीक है। जैसे इसमें हम पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, जैसे सेंसेक्स है, निफ्टी है, ठीक है, ये क्या है कि मेजर इंडेक्स हैं स्टॉक मार्केट के, ठीक है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का जो है वो बीएसई है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का जो है निफ्टी है। अब लोग देखते हैं यार सेंसेक्स इतना ऊपर चला गया, निफ्टी इतना ऊपर चला गया या नीचे चला गया, तो लोग पैरामीटर मानते हैं कि हाँ भी यार मार्केट जो है स्टॉक मार्केट है वो ऊपर जा रही है। मान लीजिए कोई अगर स्टॉक मार्केट है वो पिछले दस साल से नीचे ही जा रही है, तो मतलब एक लॉन्ग टर्म में ये एक बेरिश ट्रेंड दिखाता है। लॉन्ग टर्म में जो ट्रेंड आ रहा होता है एक बेरिश ट्रेंड है, एक नेगेटिव ट्रेंड है, यार मार्केट में कोई लगाना ही नहीं चाहता, मार्केट में किसी का विश्वास ही नहीं है, मार्केट में जो कंपनीज हैं वो पैसा रेज नहीं कर पा रही, ठीक है। तो ये एक बेरिश ट्रेंड दर्शाता है अगर एक जो ये जो इंडेक्स हैं ये लगातार नीचे की ओर जा रहे होते हैं तो, ठीक है। It deals with the instrument like shares, stocks, debenture, bonds, मैंने बताया आपको। Companies turn to capitalmarkets to raise funds needed to finance for infrastructure facilities and corporate activities, ठीक है। तो यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं बहुत, शेयर, स्टॉक्स, डिबेंचर्स वगैरह। कंपनीज को जब पैसा चाहिए होता है, फंड्स रेज करना होता है इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज़ के लिए, ठीक है, नया प्लांट लगाना है, मशीनरी चाहिए, तो पैसा रेज करती है, ठीक है। एक चीज़ ध्यान रखना, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तो इसमें आपको बता दूँ, बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो हमें लगता है बोरिंग है, ठीक है, या बोरिंग पढ़ाया जा रहा है, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं होता। टॉपिक कोई बोरिंग नहीं होता, पर थोड़ा सा बस ये होता है कि ध्यान से समझो, ठीक है, ध्यान से सुनो, ध्यान से समझो, ठीक है, इसको सोचो भी हमें हमने क्या पढ़ा, ठीक है, उसमें फिर एक बार समझ आ गया फिर आगे चलो। थ्योरी हमेशा बोरिंग ही लगती है, पर जो थ्योरी में नॉलेज होती है उसका तो कोई मुकाबला नहीं होता, कि थ्योरी क्या चीज़ है, प्रैक्टिकल चीज़ों से निकल के ही तो थ्योरी बनती है, ठीक है। आप सोचिए कि अगर आपको पैसा चाहिए, कंपनी में आप कंपनी सेक्रेटरी हैं, पैसा कंपनी को रेज करना है, तो क्या कहेंगे, थ्योरी थ्योरेटिकल क्वेश्चन नहीं जी नहीं, ठीक है, ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, पैसा चाहिए, क्या हाल है, तो क्या आपके पास इंस्ट्रूमेंट्स हैं, क्या उसके फीचर्स हैं, कैसे रेज कर सकते हैं, ठीक है, ये सब पता होना चाहिए आपको। तो वही इस बुक में हम पढ़ रहे हैं, ठीक है ना। चलिए बेटा, capitalmarket is a vital part of any financial system. Wave of economic reforms initiated by the government has influenced the functioning and governance of the capitalmarket. ये चलता रहता है, बहुत सारी रिफॉर्म्स आती हैं, ठीक है। एक टाइम पे गवर्नमेंट शोर मचा रही होती है कि हमने इतना रिफॉर्म कर दिया, वही साल भर पूरी रिफॉर्म पिछले चेंज कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं।
फिर देखा भी हाँ जी इससे तो लोग परेशान हो रहे हैं, तो पुराना सिस्टम फिर लेके आ जाते हैं, ठीक है। तो मतलब रिफॉर्म्स चलती रहती हैं। कुछ रिफॉर्म्स लगता है कि हाँ भाई पहले वाली रिफॉर्म जो ज़्यादा अच्छी थी इसको वापस लाया जाता है, या फिर लगा नई रिफॉर्म ज़्यादा बेटर है फिर वो चलती रहती है, उसमें भी कुछ कमी है उसको चेंज किया जाता है। ये एवर, ठीक है, एवर गोइंग प्रोसेस होती है। The Indian capital market has undergone structural transformation since liberalisation. बिल्कुल आपको पता ही है 1981 की जो पॉलिसी थी पीवी नरसिम्हा टाइम के, पीवी नरसिम्हा राव के टाइम पे, जो मनमोहन सिंह जो हमारे उस समय फाइनेंस मिनिस्टर थे, एलपीजी की पॉलिसी थी, ठीक है, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन की पॉलिसी थी, ठीक है। उसके बाद जो है ये पूरा जो सिक्योरिटीज मार्केट स्ट्रक्चर है पूरा एक तरह से चेंज हुआ है। The main of the reforms exercise is to improve market efficiency, make stock market transaction more transparent. बिल्कुल देखो, जब तक मार्केट में ट्रांसपेरेंसी नहीं होगी, जब तक मार्केट में ट्रांसपेरेंसी नहीं होगी, इन्वेस्टर का जो विश्वास है वही नहीं बनेगा। मार्केट में जब तक ट्रांसपेरेंसी नहीं होगी, इन्वेस्टर का विश्वास नहीं बनेगा, तो मार्केट में पैसा कौन लगाएगा? ऑब्वियसली कोई नहीं लगाएगा, ठीक है। सिक्योरिटीज मार्केट जैसे हमारा रेगुलेटर जो है सेबी है, वो सख्त है इस समय, उसकी सख्ती के कारण ही क्या है कि लोगों को लगता है, विश्वास होता है कि हाँ भी हम यहाँ पे सिक्योर हैं, ठीक है, सिस्टम ट्रांसपेरेंट है। जैसे आप पैसा लगाते हो सिप में तो आप डेली बेसिस पे चेक कर सकते हो उसकी एनएवी क्या है, उसकी वैल्यू क्या है मार्केट में, ठीक है ना। तो यानी ट्रांसपेरेंट सिस्टम है, तो सेबी पूरा एक ऐसा फ्रेमवर्क दे रखा है सेबी ने कि जिससे इन्वेस्टर मार्केट में आए, उसको दिखे भी, ठीक है, ट्रांसपेरेंसी है, वो अपना पैसा जब मर्जी और लगा सके, जब मर्जी निकाल सके, ठीक है। उसके अलावा curb unfair trade practices and to bring our financial markets up to the international standards. जैसे अमेरिका में बहुत ज़्यादा लोग स्टॉक मार्केट से जुड़े हुए हैं, क्योंकि वहाँ पे कोई जैसे ना पॉलिटिक्स नहीं होती बिजनेस में, तो यहाँ तो बिजनेस पॉलिटिक्स से चलता है और पॉलिटिक्स बिजनेस से चलती है। उस कारण से कुछ एक ऐसे केसेस आ जाते हैं जहाँ पे सारा सिस्टम ख़राब हो जाता है, जहाँ सारा सिस्टम ख़राब हो जाता है और ट्रांसपेरेंसी रहती ही नहीं है। कुछ गलत कंपनीज होती हैं, पॉलिटिकल बेसिस पे वो आगे बढ़े जाती हैं और कल को जब सरकार चेंज होती है वो कंपनी कोलैप्स करती हैं, जिससे पैसा आपका लगाया डूब जाता है। तो इसलिए अभी भी हमारे यहाँ पे लोग डरते हैं स्टॉक मार्केट में जाने से। वो कहते हैं कि म्यूचुअल फंड ठीक है, ठीक है। म्यूचुअल फंड में क्या है कि आपका पैसा महीने का हज़ार हज़ार भी लगा रहे हो, एटलीस्ट वो डाइवर्सिफाइड हो रहा है इन अलग अलग कंपनीज में, कि जितनी स्पीड से वो बेच देते हैं म्यूचुअल फंड, हम नहीं सेल कर सकते। हमारा कहीं दस परसेंट लॉस हो रहा होता है, हम कहते हैं नहीं रुक जाते हैं यार, तो आप अभी रुक जाते हैं, क्या पता शायद बढ़ जाए, तो तक और डाउन चला जाता है, तो ये होता है, ठीक है ना। चलिए, further the consistent reforms in Indian capital market, especially in the secondarymarket, resulting in modern technology and online trading have revolutionized the stocks. में बिल्कुल बिल्कुल सिस्टम हो गया। मैं कह रहा हूँ ना, मोबाइल ऐप से मुझे याद है when I used to trade in securities in 2007, हम ब्रोकर के ऑफिस में बैठते थे तो वहाँ बोलते थे ये शेयर खरीद लो, ये बेच दो, ऐसा होता था, ठीक है। अब वो सिस्टम ही ख़त्म है, आपके हाथ में मोबाइल ऐप है, आप उसी से प्लस प्लस खरीदते जा रहे हो, वहीं से बेचते जा रहे हो। बिल्कुल सिस्टम सिंपल है, स्ट्रीमलाइन है, ऑनलाइन है, सुपर फास्ट है, ठीक है, सुपर ट्रांसपेरेंट है, ठीक है। हर एक व्यक्ति लगा हुआ है, चलो पाँच सौ रुपये लगा दो महीने का, हज़ार लगा दो, दस हज़ार लगा दो सिप में, ठीक है, ये सब। नेक्स्ट है नीड क्या है Capital Market की? भैया नीड ही तो है, Capital Market नहीं होगी तो काम कैसे चलेगा? कंपनीज को पैसा चाहिए, कैसा है वो पैसा रेज करेगी लोगों से, पैसा यानी मोबिलाइज करने होते हैं फंड्स, और हमारे पास जो सरप्लस है, ठीक है, हम कहाँ इन्वेस्ट करेंगे? तो हमें भी अच्छे एवेन्यूज चाहिए होते हैं जहाँ से हमारा जो रिटर्न है वो इंक्रीज हो सके, ठीक है। Capitalmarket plays an extremely important role in promoting and sustaining the growth of an economy, ठीक है। यानी कि Capital Market एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है, ठीक है, जो ग्रोथ है इकॉनमी की उसको प्रमोट करने में, सस्टेन करने में। कहते हैं it is an important and efficient conduit. Conduit क्या एक तरह से जैसे एक डिवाइस, एक way to channel and mobilise funds to enterprises both private and government. तो पैसा चाहिए जब गवर्नमेंट को या किसी भी प्राइवेट एंटरप्राइज को, तो एक इंपॉर्टेंट एक जरिया है इसे गवर्नमेंट या, ठीक है, गवर्नमेंट हो गई या कोई एंटरप्राइज पैसा रेज कर सकती है। जैसे गवर्नमेंट को डी इन्वेस्टमेंट डिसइन्वेस्टमेंट करनी थी, तो गवर्नमेंट का जो स्टेक था एल आई सी में हंड्रेड परसेंट, उसमें से उन्होंने क्या किया, कुछ स्टेक सेल कर दिया, I P O के जरिए सेल कर दिया, तो गवर्नमेंट को पैसा मिल गया सारा, ठीक है। तो गवर्नमेंट को पैसा चाहिए, गवर्नमेंट ने जो इतनी सारी कंपनी में पैसा लगा रखा है तो गवर्नमेंट अपना स्टेक सेल कर देती है, ठीक है ना। It provides an effective source of investment in the economy. बिल्कुल हमारे पास, हमारे को एक जरिया मिलता है कि हम भी इकॉनमी से जुड़े। देखो अर्थव्यवस्था ऊपर जाएगी, बहुत लोगों को आपने देखा होगा they believe in FD, ठीक है, they don't want to take risk, and I say always that the person who do not take the risk is the biggest risk taker. जो रिस्क लेता ही नहीं है वो सबसे बड़ा रिस्क ले रहा है, और जो रिस्क ले रहे हैं, ठीक है, वो बिल्कुल सेफ है, क्योंकि सिस्टम ही ऐसा है। हाँ, आप रिस्क लें, एक कैलकुलेटेड रिस्क लें कि यहाँ अगर लॉस हो भी गया तो हम इतना ही लॉस होगा, या पूरा भी हो गया तो हम झेल लेंगे, इतना तो हम रिस्क लेने के लिए रेडी है, तो ये देखना होता है, ठीक है ना। तो कहते हैं कि एक इफेक्टिव सोर्स ऑफ इन्वेस्टमेंट है इन द इकोनॉमी. जैसे मैंने बताया कि आजकल जैसे लोग शेयर मार्केट में नहीं लगाते, डायरेक्ट नहीं लगाते, वो कहते हैं कि नहीं यार हमें अपने हाथ पैर नहीं कटवाने, हमें बहुत ज़्यादा रिटर्न नहीं चाहिए, हमें बस दस बारह परसेंट रिटर्न आ जाए वो यार ओके, हम अपना काम पे फोकस करेंगे कि हमें दस से बारह परसेंट आ जाए, ठीक है, annual return, I am okay. मैं भी ये सोचता हूँ, मान लो एफ डी कराऊंगा छः सात परसेंट की रिटर्न है, ठीक है, तो एफ डी भी तब करवाऊंगा ना पहले कैश होगा, कैश तो मेरे पास है नहीं, कैश तो इकट्ठा है नहीं ना मेरे पास, तो पैसा कहाँ से लेके आऊँ, पैसा तो आता है महीने का पाँच दस हज़ार बचता है मेरे पास, तो मैंने क्या किया, सिप में लगा दिया, म्यूचुअल फंड में लगा दिया, ठीक है। ऐसा तो वो दस परसेंट भी रिटर्न दे रहा है बंदा, कहता ठीक है यार, बढ़िया है यार, ये तो एफ डी से डबल रिटर्न आ रही है, ठीक है, तो पैसा भी आराम से जा रहा है, जैसे रेकरिंग डिपॉजिट होते हैं एक तरह के, ठीक है ना। चलिए, it plays a critical role in mobilising savings for investment in the productive assets with a view to enhancing a country's long-term growth prospects and thus acts as a major catalyst in transforming the economy into more efficient, innovative and competitive marketplace within the global arena. तो बिल्कुल सही बात है। कहते हैं देखो, जब एक सेविंग्स मोबिलाइज होंगी, लोग सेव तो करते हैं, ये तो पता है हमें, लोग जब सेव करते हैं, अगर वो खाली प्रॉपर्टी ले ले रखे जाएंगे वो तो पैसा उनके लोगों के बीच में रह जाएगा, दब जाएगा प्रॉपर्टी में, इकॉनमी में तो प्रॉपर आएगा ही नहीं ना, ठीक है। नोटबंदी क्यों लाई गई थी? इसे लाई गई थी कि पैसा एक बार बैंकों में आए, ठीक है। जैसे जो आपको पता है कि कैश होता है, आरबीआई ने कैश इशू किया होता है, ये आरबीआई की लायबिलिटी होती है। तो गवर्नमेंट का इरादा तो ये था कि मान लीजिए अगर दस परसेंट कैश भी नहीं आता, गवर्नमेंट ने का जो डाटा था वो ये था कि पैसा बहुत दो नंबर में फंसा हुआ है, ऐसा है वैसा है, जो गलत तरह के एडवाइज़र होते हैं, तुक्के लगाते हैं, ठीक है, तो वो तो नुकसान हुआ, उल्टे पड़ गई नोटबंदी। कैसे कि हाँ भी आरबीआई का ये था कि लिबिलिटी कम हो जाएगी, नोट अगर वापस ना आए, वो तो सारे के सारे नोट वापस आ गए। अगर मान लीजिए दस परसेंट भी अगर कैश वापस ना आता, अराउंड मान लीजिए बीस लाख करोड़ भी था, ट्वेंटी लाख करोड़ भी अगर कैश था मार्केट में, तो दो लाख करोड़ की लिबिलिटी खत्म हो जाती है आरबीआई की। तो सारा का सारा वापस आ गया, उसको फिर डिस्पोज ऑफ किया, फिर नया प्रिंट किया, वो तो उल्टा नुकसान कर गई वो तो, ठीक है ना। तो ऐसा तो कहते हैं कि देखो अब इसमें अगर Capital Market की हम बात कर रहे हैं तो एक तो लोगों के पास सेविंग्स हैं, वो अपना सेव करते हैं, मार्केट में वो पैसा मोबिलाइज होता है, आगे आगे वो प्रोडक्टिव एसेट्स में जाता है। मैंने एग्जांपल दी थी, तो कंपनी पैसा रेज करेगी, आगे वो फैक्ट्रियाँ लगेंगी, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी, टैक्सेस आएंगे गवर्नमेंट को, ये सब, ठीक है। In addition to the resource allocation, capital markets also provide a medium for risk management by allowing the diversification of risk in the economy. बिल्कुल सही बात है। इससे क्या है कि एक डाइवर्सिफिकेशन होता है, एसेट डाइवर्सिफिकेशन। मैंने अभी बताया कि आप सारा पैसा बैंक में रखेंगे, ठीक है, एफडी में रखेंगे या सेविंग में रखेंगे, कुछ रिटर्न भी नहीं आएगी। आपको भी होता है कि यार हमारा पैसा डाइवर्सिफाई हो, मुझे भी ये रहता है कि कुछ पैसा Capital Market में जाए, ठीक है, शेयर मार्केट में जाए, कुछ बैंक में रहे, कुछ गोल्ड में रहे, कुछ मेरे पास प्रॉपर्टी में रहे। इससे क्या है कि प्रॉपर एसेट डाइवर्सिफिकेशन हो। कल को एक मार्केट बहुत ज़्यादा ग्रो करती है तो मैं भी साथ में ग्रो करूँ, ठीक है। अगर एक मार्केट बहुत डूबती है तो थोड़ा सा मैं भी डूब जाऊँ, बट बाकी के तीन एसेट तो है ही हैं। ऐसा कभी नहीं होता कि सारा का सारा डूबना शुरू हो जाएगा, गोल्ड भी नीचे आएगा, प्रॉपर्टी भी नीचे आएगी, शेयर मार्केट भी नीचे आएगा, सब कुछ नीचे आएगा। ऐसा रेयर होता है, होता है रेयर पर, ठीक है। जब मार्केट में बिल्कुल कैश की प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है, कैश ही नहीं है, तो फिर तो डिमांड ही नहीं है, ठीक है।
Well functioning capital market tends to improve information quality and it plays a major role in encouraging the adoption of stronger corporate governance principles, thus supporting a trading environment which is founded on integrity. बिल्कुल सही कह रहे हैं। देखो अगर मार्केट अच्छे से काम करती है, मार्केट अगर वेल फंक्शनिंग है, ठीक है, तो बिल्कुल जो क्वालिटी है इन्फॉर्मेशन की वो सही सुधरती है। जैसे हमारा सेबी है यहाँ पे, ठीक है, securities and exchange board of India है, मैंने बताया कि बिल्कुल एक प्रॉपर तरीके से इन्फॉर्मेशन हमारे फॉलो होती है, टाइमली बेसिस पे हमें लेटर्स आती हैं, ठीक है, न्यूज़ लेटर्स आती हैं, एक भी शेयर खरीदते हैं बेचते हैं उसकी रिपोर्ट्स आती हैं आगे हमें, ठीक है। तो मतलब कहने का भाव क्या है कि जो प्रॉपर जो कैपिटल मार्केट्स होती है वहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन की क्वालिटी बहुत बढ़िया होती है, इन्वेस्टर को सही समय पे सही जानकारी पहुँचनी चाहिए, ठीक है। Capital market has played a crucial role in supporting periods of technological progress and economic development throughout the history. बिल्कुल सही बात है। अगर देखो जो छोटे हमारे जैसे लोग हैं, इंडिविजुअल्स हैं, हम कितनी टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट कर लेंगे, कितना IT में प्रोग्रेस कर लेंगे, बट वही टीसीएस है और टीसीएस का मोर देन सिक्स लाख एम्प्लॉयज़ है, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज का छः लाख से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ है, तो उनको पता है कि हमें इनको ट्रेन करने के लिए हमें पाँच लाख करोड़ रुपए चाहिए, तो उनको मिल जाएगा आराम से, या दस हज़ार करोड़ रुपये चाहिए मिल जाएगा। अब एक इंडिविजुअल को एक चीज़ ही समझ नहीं होती है, वो सोचता है यार दस हज़ार भी खर्चना पड़ जाए छोड़ो पड़ा यार, ठीक है। वही इंडिविजुअल कंपनी में काम कर रहा होता है, उसको वहाँ से सीखने को मिल जाता है, करता तो उसकी जेब में से ही अल्टीमेटली किसी न किसी तरीके से, बट फिर भी एक तरीके से, ठीक है, सिस्टम में हो जाता है ये, ठीक है। ठीक, supporting periods of technological progress and economic development throughout history, ठीक है। तो यानी Capitalmarket से क्या है कि जो टेक्नोलॉजिकल ग्रोथ है वो होती है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट तो है ही, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए भी इंडिया में क्या है, इंडिया की एक भी कंपनी बड़ी है तो एक से एक बड़ी है भाई, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ है, टाटा की इतनी कंपनीज हैं, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज है, टाटा स्टील है, ठीक है। उसके अलावा आप इन्फोसिस है, विप्रो है, यहाँ की तो कंपनीज हैं ये। बैंक्स देख लो आप, H D F C bank है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, ठीक है, एक से एक आई सी आई सी आई बैंक है। Among other things, the liquid markets make it possible to obtain financing for capital intensive projects with long gestation period. ठीक है, देखो जब तक ये Capitalmarket है, अब बीस बीस साल के प्रोजेक्ट होते हैं, तो क्या वैसे आपको मिल जाएगा पैसा? नहीं, बट जो बड़ी कंपनीज है वो रेस कर लेती है, ठीक है। जेस्टेशन पीरियड मतलब उसको स्टार्ट करने से लेके चलाने तक का जो समय होता है उसको बोलते हैं gap gestation period. This certainly held true during the industrial revolution in eighteenth century and continues to apply even as we towards the so-called new economy. Capitalmarket make it possible for companies to give shares to employees via ESOP. ये कंपनियों का टॉपिक है, सेक्शन 62, एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान। तो कंपनीज क्या है कि एम्प्लॉयज़ के बेनिफिट के लिए भी आगे काम करती है, ठीक है, Capitalmarket में उनको शेयर्स दे दिए, ठीक है। Capitalmarket provide a currency for acquisition via share swaps, ठीक है, कि आप शेयर का एक्सचेंज कर सकते हैं जैसे, ठीक है।
Capital market provide an excellent route for disinvestment to take place, हम बात कर चुके हैं। गवर्नमेंट ने एल आई सी का स्टेक बेच दिया, ठीक है। Venture capital and private equity, ये सब आने वाला है चैप्टर में। Investing in the unlisted companies get an exit option when the company get listed on the capital market. Example है जोमेटो की, ठीक है, एग्जाम्पल है पेटीएम की। ये सब क्या थी? स्टार्टअप कंपनीज थी। All this were startup companies. इन्होंने क्या किया? आईपीओ लाया, ठीक है। आईपीओ के जरिए प्रमोटर ने अपना स्टेक क्या है मार्केट में सेल कर दिया। पहले पैसा लगाते गए लगाते गए कंपनी को एक स्केल पे ले गए, तो स्केल पे ले जाने के बाद क्या किया इन्होंने अपना स्टेक आगे सेल कर दिया मार्केट में, ठीक है। फिर कहते हैं existence of deep and broad capital market absolutely crucial spurring the growth our country. बिल्कुल, जितनी capitalmarket का जो बेस है, डेप्थ होगी जितना, उतना ज़्यादा कंपनी जो कंट्री है वो ग्रो करेगी। अब इंडिया का जो ग्रोथ है उसका रीज़न क्या है कि यहाँ भी जो शेयर, जो हमारा जो रिटेल इन्वेस्टर है आप जैसे मेरे जैसा, वो भी मार्केट में घुस चुका है, किस ना किस तरीके से वो पैसा इन्वेस्ट कर रहा है स्टॉक मार्केट में, ठीक है ना। An essential imperative for India has been to develop its capitalmarket to provide alternative sources of funding for companies and in doing so achieve more effective mobilization of investor savings. Capitalmarket also provides a valuable source of external finance. यानी अब कंपनीज हैं उनको एक तरह से एक्सटर्नली फाइनेंस मिल गया। एक तो इंटरनल फाइनेंस क्या है, कंपनी के पास अपना कमाया वो पैसा है। एक्सटर्नल मतलब लोगों का पैसा कंपनी में पहुंच गया, ठीक है। इन्वेस्टर को एक चाहिए था, एवेन्यू चाहिए था कि वो इन्वेस्ट कर सके, ठीक है। और कंपनीज को पैसा चाहिए था, पैसा मिल जाए कहीं ना कहीं से, तो कंपनीज को पैसा मिल गया, इन्वेस्टर को एक नया एवेन्यू मिल गया फॉर इन्वेस्टमेंट, ठीक है ना। For long time the Indian market was considered too small to warrant much attention, but अब बिल्कुल चेंज हो चुका है ये। बहुत इंटरनेशनल डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट्स आ रही हैं इंडिया में, ठीक है, हमारी मार्केट्स में, खासकर पिछले दस साल में, ठीक है। Indian market is no longer viewed as a static universe but as a constantly evolving one providing attractive opportunities to the investing communities, ठीक है। जो पैसा लगाना चाहते हैं वो लोग लगा भी रहे हैं और पैसा कमा भी रहे हैं, ठीक है ना। तो आपको आइडिया लगा कि हाँ भी moneymarket, तो पहले हमने देखा कि जो मार्केट है हमारी capitalmarket वो क्या होती है, ठीक है, उसके जो कंपोनेंट्स हैं वो कौन से हैं। capitalmarket क्या है कि जहाँ पे हम मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए पैसा रेज कर सकते हैं, ठीक है। और जो moneymarket है वो शॉर्ट टर्म के लिए है, ठीक है। और capitalmarket में हमने बात की प्राइमरी मार्केट है, सेकेंडरी मार्केट है। प्राइमरी मार्केट में क्या है, तो पैसा क्या है, फर्स्ट हैंड जो इन्वेस्टमेंट होती है इन्वेस्टर्स की वो उसको बोलते हैं प्राइमरी मार्केट, यानी कंपनी फर्स्ट हैंड सिक्योरिटी से पैसा रेस करती है इन्वेस्टर्स से। जैसे हमने एग्जांपल ली आईपीओ की, एफपीओ की, ठीक है। सेकेंडरी मार्केट क्या होती है कि वही जो सिक्योरिटी इशू की होती हैं वही क्या है कि आगे स्टॉक मार्केट में डील हो रही होती हैं। याद रखना है कि जो प्राइमरी मार्केट का मकसद होता है वो इन्वेस्टर से पैसा रेस करने का होता है, और जो सेकेंडरी मार्केट होती है उसका जो मकसद होता है, ठीक है, वो काहे का होता है कि मार्केट में लिक्विडिटी लाने का, to bring the liquidity in the securities. The purpose of secondary market is to bring the liquidity in the securities, प्राइमरी मार्केट का पर्पस क्या है? To raise the money. Secondary market का पर्पस क्या है? To bring the liquidity in the securities, ठीक है ना। चलिए बेटा नेक्स्ट यही है फंक्शंस ऑफ capitalmarket. देखो हमने यही तो पढ़ा, फंक्शंस क्या है। एक तो पैसा रेज किया जा सकता है, ठीक है, कंपनी पैसा रेज कर सकती है और हम अपना सेविंग इन्वेस्ट कर सकते हैं। और इससे क्या है कि मार्केट में जब पैसा जाएगा, कंपनी पैसा रेज करेगी, तो जो सिक्योरिटीज़ हैं उससे हमें लिक्विडिटी मिलती है, हम खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं थ्रू स्टॉक मार्केट, ठीक है। तो ऐसा major resources for investment, facilitate buying and selling of securities, तो facilitate the process of efficient price discovery. Price discovery क्या होता है, जैसे स्टॉक मार्केट में शेयर्स लिस्ट हो जाते हैं, लोग खरीदते हैं, बेचते हैं, खरीदते हैं, बेचते हैं, लोगों को लगता है नहीं यार ये कंपनी सही नहीं है, फिर वो सेल करना शुरू कर देते हैं, लगता है कंपनी ग्रो करेगी और बाई करते हैं। तो आपने देखा होगा हज़ार रुपये वाला शेयर मार्केट में कब पचास का पहुंच जाए और पाँच वाला कब हज़ार पहुंच जाए, कुछ पता नहीं लगता, कुछ पता नहीं लगता कि इन्वेस्टर्स क्या खेल कर रहे हैं पीछे, ठीक है। तो facilitate settlement of transactions in accordance with the pre determined time and schedules, ठीक है। बिल्कुल सेबी ने तय किया होता है, सिस्टम होता है कि हाँ भी सेटलमेंट इस तरीके से होगा, टी प्लस वन या टी प्लस टू, पी आज डे ऑफ ट्रांजेक्शन है तो प्लस टू का मतलब जिस दिन डे ऑफ ट्रांजेक्शन है उसके दो दिन के अंदर सेटलमेंट हो जाएगी, ठीक है ना, इस तरीके से। चलिए बेटा इस पार्ट में इतना ही है। तो बेसिक्स हमने डिस्कस किया, ठीक है, जितना हमने डिस्कस किया इसमें से आने के चांसेस जीरो हैं, ठीक है, क्योंकि बिल्कुल बेसिक था, इंट्रोडक्शन थी। अब अगले जो पार्ट चलेंगे उसमें से आने के चांसेस हंड्रेड परसेंट है। बट हाँ, बेस सबसे मेन होता है, फाउंडेशन मेन होता है, ठीक है। अगर आपको बेसिक समझ आ रहा है तो आगे भी धीरे धीरे करके समझ आ जाएगा। मैं आपको फिर बता दूं, मैंने पहले बीच में बात की क्लास में कि थियोरेटिकल सब्जेक्ट है, ठीक है, इसमें से कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी आएंगे, ठीक है, बट आपको ये ध्यान रखना है कि आपको ध्यान से पढ़ना है। कोई भी चीज़ है कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी करके चलनी है, बिना कंसेप्ट क्लैरिटी के आगे नहीं चलना, ठीक है। थैंक यू बेटा।